नमस्कार सभी को, good morning, good afternoon, good night. जब भी आप वीडियो देख रहे हैं तो आज के वीडियो में अपन समाजशास्त्र का मॉडल पेपर देखने वाले हैं। ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये समाजशास्त्र कक्षा बारह, समय तीन घंटा पंद्रह मिनट मिलता है आपको परीक्षा में और सौ अंक का आपका पेपर आएगा, ठीक है। यहाँ पे कुछ निर्देश दिए हुए हैं, इन्हें आप अच्छे से देख लें। सीधे हम क्वेश्चन की तरफ देखते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो सबसे पहले आपको बहुविकल्पीय प्रश्न मिलेंगे, ठीक है। तो पहला यहाँ पे बहुविकल्पीय प्रश्न है, और प्रत्येक समाज में निम्न में से किन संसाधनों के आधार पर विभेद किया जाता है? तो यहाँ पे धन है, संपदा, शिक्षा और उपयुक्त सभी। तो यहाँ पे ऑप्शन हमारा डी वाला सही है, उपयुक्त सभी वाला, ठीक है। उसके बाद देखते हैं सीधे क्वेश्चन क्रमांक दो यहाँ पे दिया है, राष्ट्रवाद का जन्म किसके परिणाम स्वरूप हुआ? संप्रदायवाद और उपनिवेशवाद। तो इसमें ऑप्शन बी वाला सही है, उपनिवेशवाद। नीचे दो ऑप्शन और हैं, जातिवाद और प्रजातिवाद, ठीक है। अब देखते हैं तीसरा क्वेश्चन, ठीक है। यहाँ पे दिया है सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की? तो राजा राममोहन राय और सावित्रीबाई फूले, दयानंद सरस्वती और ज्योतिबा फूले दिए हुए हैं। ऑप्शन डी इसमें भी सही है हमारा। उसके बाद दिया हुआ है चौथा क्वेश्चन, दहेज निरोधक अधिनियम, ठीक है, कब पारित हुआ? तो यहाँ पे है उन्नीस सौ पचपन, उन्नीस सौ छप्पन और उन्नीस सौ इकसठ वाला सही है, यहाँ पे सी वाला ऑप्शन, ठीक है। तो देखते हैं अगला क्वेश्चन, यानी कि पांचवा, सीधे क्वेश्चन क्रमांक पाँच यहाँ पे दिया हुआ है, भारत की पहली जनगणना किस सन में हुई थी? सन उन्नीस सौ बासठ, उन्नीस सौ बहत्तर में हुई थी, ठीक है। तो यहाँ पर ऑप्शन बी वाला आपका सही हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं सूचना का अधिकार अधिनियम कब पारित हुआ? तो यहाँ पे पंद्रह जून दो हज़ार पाँच में हुआ था, ठीक है। और तीन नीचे वाले तीनों ऑप्शन गलत हैं, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन क्रमांक सात, ठीक, जाति को बढ़ावा देने के कारक हैं नगरीकरण और विवाह संबंधी प्रतिबंध। तो विवाह संबंधी मतलब संबंधी प्रतिबंध जो हैं, ऑप्शन बी वाला हमारा यहाँ पर राइट है। बाकी ये क्वेश्चन है अपनी जाति को प्रतिष्ठित करने का विचार या उपयुक्त सभी, ये तीनों क्वेश्चन आंसर गलत हैं, यानी कि बी वाला यहाँ पर राइट हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद देखते हैं आठवां क्वेश्चन, राजनीतिक दलों का कार्य निम्न में से क्या है? शासन के विभिन्न अंगों में समन्वय, बाद है ऑप्शन बी सरकार का गठन, जनता के प्रतिनिधियों के बीच प्रत्यक्ष संपर्क संपर्क की व्यवस्था, उपयुक्त सभी वाला यहाँ पे ऑप्शन सही, यानी कि सभी ऑप्शन सही है यहाँ पे। अब क्वेश्चन हमारा नौ है, निम्नलिखित में से कौन सा तेरहवां संविधान संशोधन से संबंधित है? नगरपालिका ग्राम पंचायत वाला जो तेरहवां संविधान संशोधन से संबंधित है, ठीक है, ग्राम पंचायत वाला संविधान जो तेरहवां संविधान संशोधन हुआ था उससे संबंधित ग्राम पंचायत है, ठीक है।
अब देखते हैं अगला क्वेश्चन, यानी कि क्वेश्चन क्रमांक दस। दबाव समूह अपने उद्देश्य की पूर्ति हेतु निम्न में से क्या करते? तो यानी प्रचार करते, जनमत को प्रभावित करते या हड़ताल और प्रदर्शन करते, तो सब कुछ करते हैं, तो इसलिए ऑप्शन हमारा डी वाला राइट हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे, अति लघु उत्तरीय प्रश्न, ठीक है, तो अति लघु उत्तरीय प्रश्न में हमारा दिया हुआ है सांप्रदायिकता से आप क्या समझते हैं, ये वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। इनके आंसर हमने क्या हम आ, मतलब बता रखे हैं, ठीक है, चैनल के ऊपर, तो वहाँ से देख सकते हैं। अनुसूचित जातियों की दो समस्याओं के बारे में बताइए, धर्मनिरपेक्षता क्या है, दलित से आप क्या समझते हैं, सामाजिक सर्वेक्षण किसे कहते हैं, और समर्थन मूल्य से आप क्या समझते हैं या क्या तात्पर्य है, ग्रामीण समाज क्या है, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है। आगे देखते हैं, उसके बाद है हमारा अठारहवां क्वेश्चन, पश्चिमीकरण से आप क्या समझते हैं, क्षेत्रवाद का क्या अर्थ है, समाज किसे कहते हैं, ठीक है। उसके बाद है लघु उत्तरीय प्रश्न, ठीक है, तो लघु उत्तरीय प्रश्न में हम देखते हैं हमारा क्वेश्चन क्रमांक इक्कीस है, भारत में पिछड़े वर्गों की समस्याओं की विवेचना कीजिए, यहाँ पे की है, ठीक है। उसके बाद भारत में महिलाओं की प्रमुख समस्याओं की विवेचना कीजिए। वर्तमान समय में जनजातीय पहचान के निर्माण को प्रभावित करने वाले कारकों का वर्णन कीजिए। उसके बाद माल्थस की जनसंख्या सिद्धांत की आलोचना, आलोचनात्मक व्याख्या करें, ठीक है। उसके बाद है ग्रामीण और नगरीय समाज में अंतर स्पष्ट कीजिए और रूढ़िवादिता क्या है, ठीक है। तो छब्बीस क्वेश्चन थे, अब दीर्घ उत्तरीय प्रश्न आ जाते हैं हमारे, ठीक है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न में दिया है सत्ताईसवां क्वेश्चन, सामाजिक असमानता और सामाजिक बहिष्कार किस प्रकार हैं स्पष्ट कीजिए। इसके अथवा में एक क्वेश्चन दिया है, हिंदू समाज के चार सर्वाधिक प्राचीन संस्थाओं के का वर्णन कीजिए, संस्थाओं का वर्णन करना है, तो ये अथवा में क्वेश्चन है। उसके बाद अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, सामाजिक सुधार आंदोलनों पर एक निबंध लिखिए, ठीक है। इसके अथवा में क्वेश्चन दिया, समाजशास्त्र में सामाजिक आंदोलन का विश्लेषण कीजिए, ठीक है। तो अथवा का मतलब है या तो अट्ठाईसवां करो या इसके अथवा वाला करने, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन क्रमांक उनतीस मिलेगा हमें, यहाँ पे दिया हुआ है समा, सामाजिक लोकतंत्र में केंद्रीय मूल्य का विवेचन कीजिए, ठीक है। इसके अथवा में भी क्वेश्चन दिया हुआ है, सामाजिक आंदोलन को परिभाषित कीजिए तथा इसके स्वरूपों की विवेचना कीजिए, ठीक है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा, पसंद आया तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, ठीक है। इसका सोल्यूशन देखने के लिए bharatsingh lectures नाम का जो एप्लीकेशन यानी कि ऐप है हमारा प्लेलिस्ट पर, वहाँ से जा कर के इसे डाउनलोड कर लें, ठीक है। तो वहाँ पर इसके आंसर भी बताए गए हैं, ठीक है। थैंक्स।